दोस्तों, दस साल पहले, हमारे देश में छबी बनी हुई थी, कि PMO एक शक्ती का केंद्र है, एक बहुत बड़ा पावर सेंटर है, और मैं न सप्ता के लिए पैदा हुआ हूँ, न मैं शक्ती अरजित करने के लिए सोचता हूँ, मेरे लिए PMO सप्ता केंद्र बने, PMO शक्त केंद्र बने, यह न मेरी इच्छा है, न मेरा वो रास्ता है, और जिए 2014 से, हमने जो कदम उठाए, आपने मार्क किया हूँगा, और पहले जो PMO में रहे हूँगे, उन से पूछ लेना, हमने इसको एक कैटलिक एजन के रुपे ही बना, डेवलप करने की कोशिश की है, वो कैटलिक एजन के यहां से उर्जया प्रसारित होती रहे, यहां से नई नई चेतना प्रसारित होती रहे, जो पूरे तंत्र के अंदर एक प्रकार जे, विद्यूत की तरह नई चमक दे, नई रोषनी दे, नई शामर्थ दे, और मेरी कोशित रही है, कि PMO यह सेवा का अधि स्थान होना चाहिए, PMO यह पीपर्स PMO होना चाहिए, यह मोदिस PMO नहीं हो सकता है, और इसलिए मेरे दिल दिमाग में सिवाए 140 करोड कोई नहीं, और मेरे लिए 140 करोड नागरिक नहीं है, मेरे लिए 140 करोड परमात्मा का रूप है, और जो मैं सरकार में बैट करके कोई नजने करता हूं, तो मैं सोच रहा हूं, कि मैंने आज 140 करोड देश वाकियों को, इस रूप में मैंने पुजा की है, और उनके चरणों में मैंने, इस योधना के रूप में एक पुष्प होता है उसके जो हजारों दिमाग उसके साथ जुड़े हुए है हजारों मस्तिस्क जो इस काम में लगे हुए है हजारों भूज़ए जिस काम को कर रही है एक जो विरात रूप है उसी का परणाव होता है कि सामान ने मानवी को भी उसके सामर्थ का साक्षातकार होता है और एक मार जब सामर्थ का साक्षातकार हो जाता है तो समर्पन अपने आप समाहित हो जाता है और ये पूरा तीन महेने का कालखन उस सामर्थ के साक्षातकार का, उस सामर्थ के प्रती समर्पन के भाव का, और उस समर्पन के अंदर नए संकल्पों की उर्जा जुड़ी हुई थी जिसका परणाम है कि आज हम फिर एक बार देश की सेवा के लिए प्रसस्त हो रहे हैं हम बो लोग नहीं हैं कि जो इतने बज़े अफिस शुरू होता है, इतना बज़े पूरा होता है, हम बो लोग नहीं हैं हमारे लिए समय के बंधन नहीं है हमारे लिए सोचने की सिमाए नहीं है हमारे लिए उर्शार्थ के लिए कोई मांदन्ड नहीं है जो इससे परे हैं वोही तो मेरी टीम है और वोही टीम पर देश को भरोसा है साथियों दस साल में बहुत सारे लोग आप पैसे होगे जो दस साल से मुझे जेल रहे हैं कुछ लोग है जो साथ अब जेलना शुरू करेंगे कुछ लोग होंगे साथ पहुत होगे आप कहीं और जाए तो अच्छा होगा जो जाना चाहते हैं उनको मेरी तरब से सुबकामना है आपने इतना किया इतले धन्यवाद है जो आना चाहते हैं अगर आज टीवी पर मेरी बात सुन करके जो मन भाव से खब जाना चाहता है पांट साल आईए निबंत रहे हैं और हम मिल करके दोखो एक इलक्ष नेशन फर्स्ट एक इरादा 2047 विट्सिद भारब और मैंने पब्लीक भी कहा है मेरा पल पल देश के नाम है और मैंने ये भी बादा किया है देश को 24 by 7 for 2047 मुझे वो टीम से अपेशाय है मैं मेरी टीम से चाहता हूँ और उसमें भी मैंने मिला हुआ काम सबै से पूरा कर दिया मुझे मिला हुआ काम गल्ती के बिना कर दिया मैं समझता हूँ अच्छी चीज है लेकिन परिपूर्णता नहीं है मैंने उसमें वैलू एडिशन क्या किया मैंने पूरा किया लेकिन जादा अच्छे से पूरा किया मैंने पूरा किया लेकिन आगे अब किसी के सर पे बोज नहीं रहेगा इतना मैंने करके रखा है अगर ये अगर हमारा भाव है हर चीज में वैलू एडिशन हर चीज में क्वालिटी अब्डिशन तो मुझे पक्का विस्वास है दोस्तों तो हम पांच साल के भीतर भीतर जिस सपनों को और संकल्प को लेकर के चले है उसको हम परिपूरन कर सकते है दस साल का मेरा अनुभव है जो ताय किया उसको हम करके रहे है ताय भले मोदी ने किया नहीं करने वाले आप है करके रहे हैं हम सब मिलके करके रहे हैं हम सब की सामुहिक शक्ति का पन्राम है कि हमने एक क्रिकेट के रुप में इसको काम किया है। आपको बहुत से लोग मिलेंगे व्यक्ति के जीवन में और खास करके टीनेज ग्रूप के जो लोग होते हैं उनसे अगर बात करेंगे अगर उस समय क्रिकेट की सिजन चलती है उसका मन करता है एक अच्छा क्रिकेटियर बन जाओ दिमाग में रहता है एक अच्छी मूवी बड़ी पॉपिलर हो गई तो फिर मन में करता है यार यह फिल अच्छा है मैं अक्टर बन जाओ उसी समय मालनी जै चंद्रयान की घटना घटिये है तो उसको लगता है यार यह फिल बहुत अच्छा है साइन्सिस वह जाओ जाओ याने जादातर बो लोग होते हैं जिनकी इच्छाएं अस्थीर होती है और जब इच्छा अस्थीर होती है तो सामान ये मानवी उसको तरंग कहता है उसको लगता है यार तो तरंग ही है ये सुबह एक सोचता है दूपर को दूसरा से इस पर बात मत करो है ऐसे ही वो फुर्दंग बाजी करता रहता है इच्छा जब अस्थीर होती है तो दुनिया की नजरों में वो तरंग होता है लेकिन जब इच्छा स्थीर हो जाती है और उसके अंदर एक लंबे अर्षे तक इच्छा को स्थीर सा मिल जाती है तो इच्छा उस प्रक्रिया से गुजरती है जो संकल्प में बदलती है इच्छा अगर अस्थीर है तो तरंग है इच्छा अगर स्थीर है तो संकल्प में कनवर्ट हो जाती है और संकल्प के अंदर जब परिशम की पराकास्ता जुड़ जाती है तब जाकर के सिभ्वी प्राप्त होती है और जीवन के हर काम को हम उस दिशा में देखना चाहिए इच्छा प्लस थिर्ता इज इक्वल टू संकल्प संकल्प प्लस परिसम इज इक्वल टू सिद्धी जिस टीम ने इतना बड़ा एस्टिमेंट किया है उसको स्वाभाविक मन करेगा कियार कुछ अब बहुत हो गया साब थोड़ा सांती रखे तो अच्छा होगा इस रोज नहीं नहीं चीजी लेके आते है नेकिन मैं मानता हूँ अब मेरा दाईत्व भी दस साल मैंने जो सोचा है उसे ज़्यादा सोचने का है दस साल जो किया है उसे ज़्यादा करने का है और अब जो करना है वो ग्लोबल बेंच मार्क को पार करने वाली दिशा में करना है कल क्या थे और आज कितना अच्छा किया वो वक्त चला गया दोस्तों पहले पांच पर थे अब दस पर पहुंच गए वो वक्त पुरा हो चुका है अब दुनिया इस विशे पर यहाँ पर है और यह से आगे कुछ नहीं है तो उसके आगे हम होंगे जहां कोई नहीं पहुंचा वहां हमें आरे देश को हमें पहुंचाना है और व्यक्तिके जीवन में हो समू का जीवन हो या रास का जीवन हो जब तक वो बड़े संकल्प के साथ सोचता नहीं है परणाम नहीं मिलता है सात्यों जब हम काम करते हैं तब तीन चीजें बहुत अनिवार्य होती है और अगर तीन चीजें हमारे पास उपलब्द हो तो मैंने मानता हूँ कि विफलता दूर दूर तक मिन नजर आएगी और जो मैं तीन बाते कहता हूँ एक clarity of thoughts जहां तक इस सरकार का सवाल है मैं मानता हूँ कि कोई उल्जन नहीं है बाएं जाए दाएं जाए उपर जाए नीचे जाए कुछ नहीं उसको पता है ऐसे ही जाना है और उसे पाकर के रहना है इतनी clarity of thoughts किसी भी काम की सभलता के लिए सबसे पहली जरुवत होती है faith in conviction दूसरा पाट है कि जो मैं सुन रहा हूँ जो मुझे बताए जा रहा है उसके प्रती मेरे मन में असरद्धा नहीं होनी चाहिए मेरे मन में इपसे नबढ़से नहीं होनी चाहिए faith in conviction जो मैंने सुना है और अनुभव कहता है कि हाँ यार मेरे विचाहरों में मेल नहीं बैड़ता है लेकिन यही है रास्ता तो चलो लग जाओ लेकिन इतने से भी पूरा नहीं होता है clarity of vision, faith in conviction is not enough to achieve और इसके लिए चलता है character to act मुझे अपने व्यक्तित्व को उस प्रकार से गरना पड़ता है मेरे समय का सरवादिक उप्योग उस काम के लिए लगाने का मुझे priority तह करने होती है खुद को खपाना पड़ता है मेरा शरीर, मेरा मन, बुद्धी, सब कुछ मेरा character to act उस काम को पूर्ण करने वाले character के रूप में अगर निकलता है तो मैं परड़रामों को फ्राट करणा मेरी team के पास ये सब कुछ संबव है दोस्तों जिस team ने मुझे 10 साल में बहुत कुछ दिया है उसमें हम और नया क्या कर सकते हैं और अच्छा कैसे कर सकते हैं और जल्दी कैसे कर सकते हैं और जादा scale पर कैसे कर सकते हैं अगर उन चीजों को लेकर के आप साथी आगे बढ़ते हैं तो मुझे पक्का विश्वात हैं, कि 140 करोर देश्वास्यों ने आपके पुर्शार्त को महर लगाई हैं, यह चुनाव मोदी के भाषणों को महर नहीं है, यह चुनाव आपके दस साल के हर सरकारी कर्मचारियों के पुर्शार्त को महर लगी हुई है, इसलिए इस विजय के बड़े हकदार अगर कोई हैं तो आप लोग हैं इस विजय के सच्चे हकदार कोई हैं तो भारत सरकार के हर कर्मचारी भी हैं कि जिनों ने एक विजन के लिए अपने आपको खपा देने में कोई कमी नहीं रखी और देश में पहले से बहुत तेजगती से काम हुए जिसका प परादा नहीं हुआ हूँ सफल वो इंसान होता है जिसके भीतर का विद्यार्थी कभी मरता नहीं है कई लोग मुझे इस चुनाओं में भी और हमेशा मैं पिछले तीस साल से ये सवाल सुन-सुन के ठक चुका हूँ कि इतनी एनर्जी लाते कहां से हो ठकते क्यों नहीं हो मुझे लोग कुछ से रहते लेकिन वो मेरे बाड़ी को तरास रहे हैं मेरे बाड़ी में क्या खाता हूँ कितना सोता हूँ मैं योगा कितना करता हूँ अब वो गलत ट्रैक पर है इतले मेरी एनर्जी का रहस्यों को पता नहीं है मेरी एनर्जी का रहस्या मैं जीवन भर भीतर के विद्यार्थी को जिन्दा रखता हूँ और जो व्यक्ति अपने भीतर विद्यार्थी को जिन्दा रखता है वो कभी भी सामर्त हिन नहीं होता है शक्ति हिन नहीं होता है और आलसी नहीं होता है